Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है vikas31tech। तो फ्रेंड्स, मेरी इस वीडियो में आपको साइड में यहाँ पे ये मोबाइल स्क्रीन दिख रही होगी मेरी। तो फ्रेंड्स, आपको इस तरह की एडिटिंग करना आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, ये आपको सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जब भी आप कोई स्पॉन्सरशिप की वीडियो बनाते हैं या फिर आप किसी ऐप का रिव्यू करते हैं तो उसमें आपको इस तरह की एडिटिंग की आवश्यकता पड़ती है कि जिसमें आप बोलते भी रहें और साइड में आपकी वीडियो भी चलती रहे। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप अपनी यूट्यूब वीडियो के अंदर मोबाइल स्क्रीन को कैसे ऐड कर सकते हैं या अपनी फ़ोन स्क्रीन को कैसे लगा सकते हैं। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो अपनी YouTube वीडियो के अंदर आपको मोबाइल स्क्रीन ऐड करने के लिए, अपनी फ़ोन की स्क्रीन ऐड करने के लिए आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ती है जिसका नाम है kinemaster. मैं आपको kinemaster में एडिटिंग करके दिखाऊंगा कि किस तरीके से आप इसमें अपने यूट्यूब की जो वीडियो है उसके अंदर आप अपनी फ़ोन की स्क्रीन को लगा पाएंगे। तो सबसे पहले kinemaster की जो एप्लीकेशन है, जैसे ये एप्लीकेशन है, मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। तो इसे ओपन करने के बाद आपको ये जो प्लस का आइकन है जिससे हम वीडियो क्रिएट करते हैं, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से आपको रेशियो सेलेक्ट कर लेना है। सिक्सटीन रेशियो नाइन जो यूट्यूब वीडियो बनाते हैं आप उसका होता है नाइन रेशियो सिक्सटीन। आप शॉर्ट्स वीडियो का कह सकते हैं या रील्स का कह सकते हैं, इंस्टाग्राम का कह सकते हैं, ठीक है। और ये वन रेशियो वन ये स्क्वायर हो गया। तो हमें सिक्सटीन रेशियो और नाइन में ही हम यूट्यूब की वीडियो बनाते हैं, तो हम ये सिलेक्ट कर लेंगे। और मैं यहाँ से एक डमी वीडियो अपनी कोई यहाँ पे इंसर्ट कर लूँगा इस पर क्लिक करते ही, ठीक है। तो मैंने आपको सिखाने के लिए एक डमी वीडियो यहाँ पे इंसर्ट कर ली है। जैसे अब मान लीजिए हमें यहाँ पे नौ सेकंड के बाद यहाँ पे हमें वो फ़ोन की स्क्रीन लगानी है, शो करनी है, तो उसके लिए हमें क्या करना है, अब अब यहाँ पे हमें लेयर का एक ऑप्शन दिखाई देगा आपको यहाँ पे ऊपर। तो हमें सिंपल इस लेयर वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है और हमें अपने फ़ोन की पहले स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर लेनी है। जिस मीडिया को हम यहाँ पे इंसर्ट करेंगे उसके लिए हमें पहले उसकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर लेनी है, अपनी जो वीडियो हम यहाँ पे डालना चाहते हैं। और उसके बाद आपको यहाँ पे लेयर के ऊपर क्लिक करके यहाँ पे आपको एक ये मीडिया का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, आपको सिंपल इस मीडिया के ऑप्शन पे क्लिक करके उस वीडियो को यहाँ पे इंसर्ट कर लेना है। तो मैं सिंपल करता हूँ लेयर पे क्लिक और उसके बाद मीडिया पे और अपनी वीडियो को यहाँ पे डाल देता हूँ। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये वीडियो यहाँ पे आ गई है जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग मैंने की हुई थी। तो मैं इसको यहाँ पे इस तरफ सेट कर लेता हूँ या यहाँ पे इस तरफ सेट कर लेता हूँ, या आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको यहाँ पे मैंने इसको यहाँ पे लगा दिया और मैं इसको बड़ा छोटा भी कर सकता हूँ, ठीक है। यहाँ से पकड़ के मैं इसे बड़ा छोटा कर सकता हूँ। तो अभी फ़िलहाल मैं इसको यहीं पे रहने देता हूँ।
ठीक है। उसके बाद मैं इसमें दोबारा से बाहर क्लिक करूँगा और यहाँ पे मैं अपने फ़ोन की जो स्क्रीन है वो कैसे आएगी इसमें, मतलब फ़ोन का जो फ्रेम है वो कैसे आएगा। तो फ्रेंड्स, आप गूगल क्रोम से डाउनलोड कर सकते हैं फ़ोन का फ्रेम, किसी भी फ़ोन का, ठीक है। और वहाँ पे आप क्रिएटिव कॉमन लाइसेंस लेके डाउनलोड कर लेंगे तो आपको कोई कॉपीराइट की शिकायत भी नहीं आएगी, ठीक है। तो आप वहाँ से डाउनलोड कर लेंगे। मैंने एक डाउनलोड किया हुआ है तो वो मैं यहाँ पे आपको इंसर्ट करके दिखा देता हूँ, ठीक है। उसके बाद फिर से हमें लेयर पे जाना है और मीडिया में से उस फ़ोन फ्रेम को यहाँ पे इंसर्ट कर लेना है। तो मैं जल्दी से कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं मेरा ये फ़ोन का फ्रेम भी यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। तो उसके बाद हमें क्या करना है, इसको पकड़ के इसके जो स्क्रीन है उसके ऊपर एडजस्ट कर लेना है, इसको बड़ा छोटा करके, ठीक है, जिस तरीके से मैं कर रहा हूँ, ठीक है। आपको भी इसी तरीके से उसे बड़ा छोटा करके इसकी स्क्रीन में एडजस्ट कर लेना है। अभी भी थोड़ा सा बड़ा है, इसे और बड़ा कर लेते हैं। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं, ठीक है। और थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे ज़रा सा, इस तरीके से आपको एडजस्ट कर लेना है। आप देख सकते हैं अब यहाँ पे, ठीक है। फिर बाहर क्लिक कर लेंगे तो ये आप देख सकते हैं मेरी फ़ोन की स्क्रीन। इसके बाद ये आपकी स्क्रीन तो लग गई। अब आपका जो ये मोबाइल का जो फ्रेम है उसे यहाँ से नीचे से पकड़ के आप बड़ा कर देंगे, जहाँ तक आपकी वीडियो है वहाँ तक आप उसे बड़ा कर सकते हैं, ठीक है। तो अब मैं आपको इसे प्ले भी करके दिखा देता हूँ। जैसे मैं यहाँ से इसे प्ले कर देता हूँ, जैसे यहाँ पे प्ले पे क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं ये मेरे फ़ोन की स्क्रीन में जो वीडियो है वो भी प्ले हो रही है और जो मैं बोल रहा हूँ वो भी आपको सुनाई दे रहा होगा, ठीक है। तो इस तरीके से मैं बोल भी रहा हूँ और मेरे फ़ोन की जो वीडियो है वो भी आपको यहाँ पे शो हो रही है। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप अपने यूट्यूब वीडियो के अंदर अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन को ऐड कर सकते हैं, उसे लगा सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, अब आपने ये अच्छे से सीख लिया होगा कि आप किस तरीके से अपनी यूट्यूब की जो वीडियो आप बनाते हैं उसके अंदर आप अपनी मोबाइल स्क्रीन को भी ऐड कर सकते हैं और दोनों चीज़ें आप एक साथ कैसे करेंगे वो सब मैंने आपको इस वीडियो में सिखा दिया है। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड आपको कोई क्वेरी, कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। Thank you.